Everyone, welcome back to my channel. तो फाइनली गाइस ParasThakral जो है उन्होंने रिवील कर दिया कि उनकी रिंग सेरेमनी मतलब सगाई कब है। तो उनका कहना है कि आज ही जो है उनकी रिंग सेरेमनी सगाई है और जिसका व्लॉग कि वो बहुत जल्द लाने वाले हैं। ये काफ़ी शॉकिंग था लोगों के लिए क्योंकि अभी रिसेंटली उनका रोका हुआ है और काफ़ी जल्दबाजी में उन्होंने ये सब चीज़ें बताई। उनके घर पर जो है इस टाइम पर उनकी शादी को लेकर ज़ोरों शोरों से तैयारियां चल रही है। और रिसेंटली अभी जब ParasThakral और SnehaSachdeva का divorce हुआ तो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी भी हुई थी। जैसे कि हम सबको पता ही है, स्नेहा जो है SnehaSachdeva, उन्होंने काफ़ी सारे एलिगेशंस लगाए थे पारस के ऊपर कि पारस का जो है अफेयर है बाहर दूसरी दूसरी लड़कियों के साथ और पारस जो है उन्हें टाइम नहीं देते। और पारस ने और स्नेहा ने यह भी बताया कि पारस ने उन पर हाथ भी उठाया था, जिसके भी प्रूफ स्नेहा ने दिए थे। और उसके बाद पारस का यह कहना था कि स्नेहा जो है पैसों के लिए आई थी मेरे पास, फेम के लिए आई थी, अब वो फेमस हो गई है और उसको डेढ़ करोड़ रुपए चाहिए और उसको जो है गाड़ी चाहिए बदले में, उसको बच्चा वच्चा कुछ नहीं चाहिए। जबकि स्नेहा के कहना था कि मैं अपने बेटे को लेकर रहूँगी। लेकिन अब जो है जो हम व्लॉग्स के ज़रिए और सोशल मीडिया पर जो हम देखते हैं कि जो ये है स्नेहा और पारस का तीन साल का बेटा, वो भी पारस के साथ रह रहा है और स्नेहा जो है अलग अपने पेरेंट्स के साथ रहती है और व्लॉगिंग वो भी करती है, तो आप सबने देखा ही होगा। और अभी कुछ ही घंटे पहले जो है पारस का एक रिसेंटली न्यू व्लॉग आया है जिसमें ParasThakral ने रिवील किया कि मेरा जो आ, सगाई है, जो मेरी रिंग सेरेमनी है वो आज ही है और शादी भी बहुत जल्द होने वाली है। जिसके बाद SnehaSachdeva ने भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक स्टोरी लगाते हुए बताया है कि guys revealing something crazy and fishy tomorrow, stay tune on my YT channel. तो जैसे कि पारस का कहना था कि पारस की आज इंगेजमेंट है, तो इंगेजमेंट वाले व्लॉग के बाद ही स्नेहा ने ये स्टोरी लगाई है। तो आप सब गेस करिए कि ये क्या हो सकता है। मेरे ख्याल से तो पारस के बारे में ही कुछ स्नेहा बताना चाहती है या बताना वाली है। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कि स्नेहा किस चीज़ के बारे में बताना चाहती है। और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना। Thanks for watching.